Hello friends, welcome to our channel CreateGhar and our next video. मेरा नाम है प्रभात। आज का हमारा टॉपिक है Move, Copy and Rotate। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी जैसा कि आपको ये स्क्रीन पे ये फिगर दिख रहा होगा, जो कि मैंने आपको बस एक्सप्लेन करने के लिए बनाया है। सबसे पहले हम बात करते हैं Move कमांड की, जो कि हमें मॉडिफाई पैनल के अंदर ही सबसे पहले देखने को मिल जाता है। जैसा कि यहाँ पे दिख रहा होगा, यह है हमारी Move कमांड, उसके नीचे ये है Copy और उसके जस्ट राइट में यहाँ पे दिया गया है हमें Rotate। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Move कमांड की। जब भी हमें किसी भी ऑब्जेक्ट को Move कराना है, यानी कि उसकी प्लेस से हटा के किसी और प्लेस पे अगर हम उसे Move करेंगे तो कैसे करेंगे with the help of Move command. तो हमें करना क्या है, हमें सिंपली Move कमांड के ऑप्शन पे एक बार क्लिक करना है। जैसे ही हमने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद अब हमसे ये पूछेगा सेलेक्ट ऑब्जेक्ट। तो हमें जिस भी ऑब्जेक्ट को Move करना है हमें उस पर एक बार क्लिक करना है और जब उसका कलर ब्लू हो जाए उसके बाद हमें एंटर प्रेस करना है। तो हमने एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करने के बाद अब हमसे ये पूछ रहा है स्पेसिफाई बेस पॉइंट। अब हमें कोई भी बेस पॉइंट देना है, यानी कि उसी ऑब्जेक्ट को हमें कहीं पे भी एक बार क्लिक करना है। सपोज हमने इस वाले कॉर्नर पे एक बार क्लिक किया। क्लिक करने के बाद अब हमें जहां भी ऑब्जेक्ट को प्लेस करना है हम वहां पे एक बार अपने कर्सर को ले जाके क्लिक करेंगे। जैसे कि अभी हमें इस ऑब्जेक्ट को इस कॉर्नर पे प्लेस करना है, तो हम क्या करेंगे, इस कॉर्नर पे आके एक बार क्लिक करेंगे। जैसे ही हमने क्लिक किया तो हमारा जो ऑब्जेक्ट था वो अभी इस कॉर्नर पे आके यहाँ पे प्लेस हो चुका है। सपोज अब हमें इसी ऑब्जेक्ट को यहाँ से हटा के किसी और प्लेस पे Move करना है, तो उसके लिए अब हम क्या करेंगे, हमें करना क्या है, हमें सिंपली इस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है। जिस भी ऑब्जेक्ट को आपको Move करना है आप सिंपली उस ऑब्जेक्ट को एक बार सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद अब हम टाइप करेंगे Move कमांड की शॉर्ट की, जो कि होती है एम एंटर। उसके बाद अब हमसे ये पूछेगा स्पेसिफाई बेस पॉइंट, तो हमें कोई भी बेस पॉइंट देना है। सपोज अब हमने बेस पॉइंट दे दिया इस कॉर्नर को, तो हमने यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ऑब्जेक्ट हमारा Move होने लगा। अब हमें वहां पे क्लिक करना है जहां पे हमें अपने ऑब्जेक्ट को प्लेस करना है, तो हम किसी भी कॉर्नर पे एक बार क्लिक कर देते हैं। सपोज हमने इस कॉर्नर पे एक बार क्लिक किया, जैसे ही हमने क्लिक किया तो हमारा जो ऑब्जेक्ट था वो यहाँ पे Move हो गया। तो ये तो हो गई हमारी Move कमांड। किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर हमें प्लेस करना है किसी एक एग्जैक्ट पॉइंट पे तो हम Move कमांड का यूज करते हैं। लेकिन अगर हमें किसी ऑब्जेक्ट को ऐसे ही कहीं भी Move करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, अपने ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हमें कुछ और ऑप्शन दिखने लगते हैं, जैसे कि स्क्वायर दिख रहा होगा, ये रेक्टेंगल दिख रहा होगा। तो हमें अपने कर्सर से इन पे क्लिक नहीं करना है। सपोज अभी इनमें से किसी भी ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ, सपोज इस स्क्वायर पे क्लिक करता हूँ। जैसे मैंने स्क्वायर पे क्लिक किया तो अभी हमारे जो रेक्टेंगल का शेप है वो यहाँ पे चेंज होने लगा, और जैसे मैंने कहीं भी क्लिक किया तो हमारे जो ऑब्जेक्ट था वो यहाँ पे चेंज हो गया। तो हमें करना क्या है, हमें सिंपली इनमें से किसी भी ऑप्शन पे ना क्लिक करके हमें ब्लैंक स्पेस में एक बार क्लिक करना है। जैसे ही हमने क्लिक किया और उसके बाद अपने कर्सर को दबाए रखना है, उसे छोड़ना नहीं है। उसके बाद आप अपने ऑब्जेक्ट को कहीं पे भी Move कर सकते हैं और उन्हें प्लेस कर सकते हैं। अभी मैंने क्लिक किया है तो अभी क्या है, यहाँ पे अभी जो ऑब्जेक्ट हमारा शो हो रहा है ये पूरा का पूरा दिख रहा है, और जैसे ही आप इन पे क्लिक करोगे तो इनका साइज चेंज होने लगेगा। तो उसके लिए आपको Move करने के लिए ऑब्जेक्ट को थोड़ा सा जूम करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे जूम करेंगे और अब हमारे पास जो ब्लैंक स्पेस थी वो दिख रही है। अब हम अपने ऑब्जेक्ट को इजिली कहीं पे भी Move कर सकते हैं। इसी जगह सपोज़ अभी हमारे पास एक ऑब्जेक्ट नहीं, उससे कई भी ज़्यादा ऑब्जेक्ट हैं, तो उसके लिए हमें क्या करना है, हमें सिंपली अपने ऑब्जेक्ट्स को सेलेक्ट कर लेना है। सपोज़ हमने इसे भी करना है, इसे भी Move करना है, तो हमने इन दोनों को सेलेक्ट कर लिया। Move command M enter, M enter करने के बाद हमने कोई भी एक बेस पॉइंट दे दिया और अब हमें जहां पे भी ऑब्जेक्ट को प्लेस करना है वहां पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हमने क्लिक किया, हमारा ऑब्जेक्ट जो था वो वहां से Move होके इस प्लेस पे आ गया। इसी तरह अगर हमें फिर से Move करना है तो हमने फिर से अपने ऑब्जेक्ट्स को सेलेक्ट किया, Move कमांड, फिर से बेस पॉइंट दिया जहां पे भी Move करना है और हमने अपने ऑब्जेक्ट को यहाँ पे इजीली Move कर दिया। तो ये तो बात हो गई हमारे Move कमांड की। अब हम बात करते हैं हमारे Copy कमांड की। Copy कमांड हमें Move कमांड के जस्ट नीचे ही देखने को मिल जाता है। किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर हमें Copy करना है, यानी कि उसकी Copy बनानी है, तो हम Copy कमांड का यूज करते हैं। इसका प्रोसेस भी बिल्कुल वही सेम है। हम Copy कमांड पे एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, तो हम ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे। उसके बाद अब हमसे ये पूछेगा बेस पॉइंट, तो हम बेस पॉइंट सर्कल के सेंटर को दे देते हैं। तो हमने एक बार सेंटर में क्लिक किया। क्लिक करने के बाद हमारा जो सर्कल था वो यहाँ पे Copy होने लगेगा। अब हमें अपने ऑब्जेक्ट को जहां पे भी प्लेस करना है हम वहां पे सिंपली एक बार क्लिक कर देंगे और हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पे Copy होके आ जाएगा। उसी तरह अगर हमें इस रेक्टेंगल को Copy करना है तो हमने अपने ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद Copy कमांड की शॉर्ट की सी ओ एंटर। एंटर करने के बाद बेस पॉइंट पूछेगा। बेस पॉइंट हम किसका कॉर्नर दे देते हैं। कॉर्नर देने के बाद अब हमें ऑब्जेक्ट को जहां पे भी प्लेस करना है हम वहां पे एक बार क्लिक कर देंगे। सपोज हमें कॉर्नर पे करना था तो हमने किसी भी कॉर्नर पे एक बार क्लिक किया। जैसे ही हमने क्लिक किया तो हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो यहाँ से Copy होके यहाँ पे Copy हो गया। उसी तरह अगर हमें कई ऑब्जेक्ट्स को एक साथ Copy करना है तो हम सबसे पहले अपने ऑब्जेक्ट्स को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद सी ओ एंटर यानी कि Copy की शॉर्ट की, और उसके बाद हम इसका कोई भी एक बेस पॉइंट देंगे। तो हम बेस पॉइंट कोई भी कॉर्नर दे देते हैं। सपोज हमने यहाँ पे क्लिक किया, अब आपको दिख रहा होगा हमारे सारे ऑब्जेक्ट जो है वो एक साथ ही Copy होना स्टार्ट हो गए हैं। तो हमने कहीं पे भी एक बार क्लिक किया तो हमारे ऑब्जेक्ट थे वो यहाँ पे Copy हो गए। हम ऐसे ही कहीं पे भी क्लिक करते जाएंगे करते जाएंगे तो हमारे जो ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पे Copy होते चले जाएंगे। अगर आपको कमांड से बाहर आना है तो आप एक बार एस्केप प्रेस कर दें और आप कमांड से बाहर आ जाएंगे। तो ये थी हमारी Move कमांड और Copy कमांड। इसी तरह सपोज अगर हमें किसी भी ऑब्जेक्ट को Copy करना है या Move करना है तो जरूरी नहीं है कि जब हम उनको सेलेक्ट करें और हम उनका जो बेस पॉइंट है वो उसी ऑब्जेक्ट पे दें। सपोज अभी इस ऑब्जेक्ट को हमें यहाँ से Move करना है या Copy करना है, सपोज हमने Move करना है तो हमने एम एंटर, एंटर करने के बाद अब हमसे पूछ रहा है बेस पॉइंट। तो ये जरूरी नहीं है कि हम जो बेस पॉइंट दे वो इसी ऑब्जेक्ट पे होना चाहिए। हम कहीं पे भी एक बार क्लिक कर सकते हैं। सपोज हमने इस कॉर्नर पे एक बार क्लिक किया, अब हम इस कॉर्नर पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो उसी अकॉर्डिंग यहाँ से Move होगा। अब हमें कहीं पे भी इसे प्लेस करना है, सपोज हमें इस कॉर्नर पे प्लेस करना है तो हमने यहाँ पे एक बार क्लिक किया। जैसे ही हमने इस कॉर्नर पे एक बार क्लिक किया तो अब जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा हमारा जो ऑब्जेक्ट था वो यहाँ पे Move हो गया। इसी तरह अगर हमें किसी ऑब्जेक्ट को Copy करना है तो हमने ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया, सी ओ एंटर। एंटर करने के बाद बेस पॉइंट जो देना है वो जरूरी नहीं है कि उसी ऑब्जेक्ट पे होना चाहिए, तो हम कहीं पे भी एक बार क्लिक करेंगे। जैसे हमने इस कॉर्नर पे क्लिक किया और अब हम ऑब्जेक्ट को Copy करेंगे तो हमने इस कॉर्नर पे क्लिक कर दिया। जैसे ही हमने क्लिक किया हमारा जो ऑब्जेक्ट था वो यहाँ पे Copy होके आ गया। इसी तरह अगर हमें कई सारे ऑब्जेक्ट को एक साथ Copy या Move करना होगा तो हम सिंपली उन ऑब्जेक्ट्स को सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद उन्हें Copy या Move जो भी कराना होगा हम इजीली करा सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं Rotate कमांड की, जो कि हमें मॉडिफाई पैनल के अंदर Move कमांड के जस्ट राइट में देखने को मिल जाती है। इसको यूज कैसे करना है उसका भी सेम प्रोसेस है। हमें Rotate कमांड पे एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब हमसे ये सेलेक्ट ऑब्जेक्ट पूछेगा, तो हमने ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लिया जो कि हमारा ये रेक्टेंगल है। उसके बाद एंटर प्रेस, एंटर प्रेस करने के बाद बेस पॉइंट, तो हमने बेस पॉइंट किसी भी कॉर्नर पे क्लिक कर दिया। जैसे ही हमने क्लिक किया अब हमारा जो रेक्टेंगल है वो यहाँ पे रोटेट होने लगा। अभी आपको दिख रहा होगा ये किसी भी एंगल पे रोटेट हो रहा है, बट जैसे ही आप F8 press करोगे यानी कि अपने ऑर्थो मोड को ऑन करोगे, हमारा जो रेक्टेंगल है वो अब सिर्फ ऊपर नीचे या लेफ्ट राइट डायरेक्शन में ही रोटेट होगा। तो अगर आपको इसको रोटेट करना है तो आप किसी भी डायरेक्शन में अपने कर्सर को ले जाके और एक बार क्लिक करेंगे तो हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पे रोटेट होके हमारे पास आ जाएगा। इसी तरह अगर हमें सर्कल को रोटेट करना है तो हम क्या करेंगे, सर्कल पे क्लिक यानी कि पहले ही ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद Rotate कमांड की शॉर्ट की आर ओ और उसके बाद एंटर। एंटर प्रेस करने के बाद हम किसी भी साइड पे एक बार क्लिक करेंगे। सपोज हमने सर्कल के राइट साइड में एक बार क्लिक किया, क्लिक करने के बाद अपने कर्सर को हम जब रोटेट करेंगे यानी कि किसी भी डायरेक्शन में घुमाएंगे तो हमारा जो सर्कल है वो यहाँ पे रोटेट होने लगेगा। सपोज हमने ऑर्थो मोड को ऑफ कर दिया, हमने ऑफ कर दिया, अब हमारा जो सर्कल है वो हर डायरेक्शन यानी 360 के हर एंगल पे 10, 25, 50 मतलब हर एंगल पे रोटेट होगा। बट अगर आप ऑर्थो मोड ऑन कर देते हो तो जैसे ही सारे ऑब्जेक्ट सिर्फ लेफ्ट राइट ऊपर नीचे सिर्फ इन्हीं डायरेक्शंस में Move होगा। तो अगर आपको इनको रोटेट करना है तो आप सिंपली अपने कर्सर से किसी भी डायरेक्शन में क्लिक करें और आपका जो ऑब्जेक्ट है वो रोटेट हो जाएगा। अभी आपको यहाँ पे ये फिगर दिख रहा होगा जो कि मैंने बस एक एक्सप्लेन करने के लिए आपको बनाया है। सपोज अभी ये सर्कल है तो मैं इन ऑब्जेक्ट को पहले सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैंने सेलेक्ट कर लिया दोनों सर्कल और रेक्टेंगल को। अब अगर हमें इसे रोटेट करना है तो हम सिंपली आर ओ यानी कि Rotate कमांड की शॉर्ट की, फिर एंटर। एंटर करने के बाद अब हम जो बेस पॉइंट देंगे वो अभी मैंने बताया था कि जरूरी नहीं है कि उन्हीं ऑब्जेक्ट पे देना है, हम कहीं पे भी उसका बेस पॉइंट दे सकते हैं। तो सपोज हमने इस बड़े वाले सर्कल के सेंटर का बेस पॉइंट दे दिया। उसके बाद अब हम अपने कर्सर को Move करेंगे किसी भी डायरेक्शन में 360। तो हमने अपने कर्सर को Move किया, अब आपको दिख रहा होगा कि हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पे रोटेट होने लगा। सपोज मैंने क्लिक कर दिया, अभी यहाँ पे रेक्टेंगल था, बस उसकी जगह पे अब यहाँ पे सर्कल आ गया। इसी तरह हमें फिर से इसको रोटेट करना है। सपोज अभी एक मैं सर्कल को डिलीट कर देता हूँ और एक रेक्टेंगल को भी डिलीट कर देता हूँ। मैंने डिलीट कर दिया। उसके बाद अब हम इसको फिर से रोटेट कराते हैं। मैंने दोनों ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद अब हम आर ओ एंटर, उसके बाद हम बेस पॉइंट देंगे बड़े वाले सर्कल का सेंटर। क्लिक किया हमने, जैसे क्लिक किया उसके बाद हम अपने कर्सर को Move करेंगे तो हमारे जो दोनों ऑब्जेक्ट थे वो यहाँ पे रोटेट होना स्टार्ट हो गए हैं। अगर हम ऑर्थो मोड को ऑफ कर देंगे तो ये किसी भी एंगल पे यहाँ पे रोटेट होने लगेंगे। हमें जहां पे भी सही लगेगा हम वहां पे एक बार क्लिक करके इनको रोटेट करा देंगे। इसी तरह अगर हमें और भी ढेर सारे ऑब्जेक्ट्स को Move कराना है या Copy कराना है या रोटेट कराना है तो हम उनको पहले सेलेक्ट कर लेंगे एक साथ, उसके बाद उनका बेस पॉइंट और उसके बाद हम उन्हें Move, Copy या रोटेट जो भी हमें कराना है वो हम इजीली करा सकते हैं। अभी आपको यहाँ पे इतने सारे ऑब्जेक्ट दिख रहे हैं, हमने सभी ऑब्जेक्ट को यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। इतने सारे ऑब्जेक्ट हमारे सेलेक्ट हो गए। अब इन्हें Copy कराना है तो C O enter, base point इसका आपको जहां भी मन हो वहां पे भी एक बार क्लिक करके इनका बेस पॉइंट दे दें और उसके बाद जहां पे आपको इन्हें प्लेस करना है वहां पे एक बार क्लिक, और ये हमारे ऑब्जेक्ट जो थे वो Copy होते जा रहे हैं। इसी तरह Move, इसी तरह Rotate. इसी तरह अगर हमें इन्हें Rotate कराना है तो हमने जो जो ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया है वो सारे हमारे Rotate हो जाएंगे। हमने ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया, आर ओ एंटर, और उसके बाद बेस पॉइंट, और उसके बाद हमारे ऑब्जेक्ट जो थे वो यहाँ पे Rotate होना स्टार्ट हो गए। तो ये थे हमारे कुछ Modify Tools. बाकी के Modify Tools को हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। For latest updates, floor plans, house designs के लिए आप हमारे पेजेस को भी फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you so much.